आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
देखो क्वेश्चन में कहा गया है a sum of rupees twelve hundred is invested at compound interest. देखो कंपाउंडेड half yearly, और जो इंटरेस्ट जो है half yearly कंपाउंड किया जाता है। If the rate of interest, देखो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें गिवन है is ten percent per annum. देखो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें गिवन है वो पर एनम गिवन है। Then what will be the amount, amount हमें फाइंड आउट करना है आफ्टर एटीन मंथ्स। तो एटीन मंथ्स के बाद जो अमाउंट होगा वो कितना होगा। देखो अमाउंट के लिए हमें फॉर्मूला पता है compound interest में अमाउंट हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, principal into one plus rate divide by hundred और उसकी power T, where P is principal, R is rate और टी की बात करें तो टाइम होता है। तो यहाँ अगर हम बात करें प्रिंसिपल की तो देखो प्रिंसिपल हमारे पास कितना है, प्रिंसिपल हमें गिवन है बारह सौ रुपीज है, बारह सौ रुपीज है। रेट की बात करें देखो पर एनम का रेट हमारे पास टेन परसेंट है, टेन परसेंट पर एनम है ये। अगर हम half yearly की बात करें तो रेट हाफ हो जाएगा, तो ten divide by two percent जो कि कितना होगा पाँच परसेंट। रेट कितना रखेंगे हम, पाँच परसेंट रखेंगे। अगर टाइम की बात करें तो देखो एटीन मंथ्स गिवन है और एटीन मंथ्स में अगर हम बात करें half yearly कितने होते हैं, देखो एटीन मंथ्स का मतलब हो गया एक कंप्लीट ईयर और एक हाफ ईयर। तो एक कंप्लीट ईयर में दो हाफ ईयर होते हैं प्लस हाफ ईयर मतलब कि थ्री हाफ ईयर हो गए, तो टाइम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री आ जाएगी। अब हम देखो वैल्यूज पुट कर देते हैं, अमाउंट हमें फाइंड आउट करना है, प्रिंसिपल बारह सौ रुपीज है हमारे पास, इंटू क्या करेंगे वन प्लस रेट पाँच परसेंट है, पाँच डिवाइड बाय हंड्रेड और उसकी पावर क्या कर देंगे थ्री कर देंगे। एटीन मंथ्स की बात करेंगे तो देखो इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, देखो बारह सौ मल्टीप्लाई बाय देखो पाँच से काटेंगे तो वन टाइम चला गया, पाँच से हंड्रेड ट्वेंटी टाइम चला जाएगा। One plus one by twenty कितना होता है, ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय वन करेंगे ट्वेंटी प्लस वन मतलब twenty one divide by twenty आ गया, twenty one divide by twenty और इसे थ्री टाइम्स लिख देंगे क्योंकि इसकी पावर तीन है, तो twenty one divide by twenty और multiply by twenty divide by twenty, इतना रुपीज जो है हमारे पास अमाउंट आ जाएगा। अब हम क्या कर सकते हैं, देखो एक जीरो से हम एक जीरो काट देंगे, एक जीरो से हमने एक जीरो काट दी, दो से काटेंगे ट्वेल्व को तो सिक्स टाइम चला गया, दो से काट देंगे तो थ्री टाइम्स चला गया। अब देखो ट्वेंटी वन का क्यूब कितना होता है, नाइन टू सिक्स वन होता है, तो थ्री मल्टीप्लाई बाय कितना आ गया हमारे पास नाइन टू सिक्स वन, और डिवीजन में कितना है ट्वेंटी, ट्वेंटी को हम टू मल्टीप्लाई बाय कितना लिख सकते हैं, टेन लिख सकते हैं। Three multiply by nine two six one करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा twenty seven thousand seven hundred and eighty three आएगा, और डिवाइड बाय कितना है टू मल्टीप्लाई बाय टेन है। अगर हम twenty seven thousand seven hundred eighty three को दो से भाग दे दें तो वैल्यू हमारे पास कितनी आती है one three eight nine one point five आएगी, और डिवीजन में हमारे पास कितना बचेगा टेन बचेगा। अगर हम देखो नीचे एक जीरो है तो हम ऊपर एक जो पॉइंट है डेसिमल का जो पॉइंट है वो एक आगे शिफ्ट हो जाएगा, तो ये वैल्यू कितनी आएगी one three eight nine पॉइंट वन फाइव आ जाएगी रुपीज में ये वैल्यू। तो ये जो है हमारे पास क्या आ गया, अमाउंट आ गया one thousand three hundred and eighty nine point one five rupees. तो अब देखो फर्स्ट ऑप्शन में हमें गिवन है one thousand eight nine point one five rupees. So option 1 will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।